Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों को एक ऐसा अचार बनाकर दिखाऊंगी जो शायद ही आप पहले खाए हों। ये अचार जो पिक्चर में दिख रहा है फूलगोभी, उसका नहीं है, बल्कि उसका डंठल जो हम लोग फेंक देते हैं उसी से बना हुआ है। इसे बनाने के लिए आपको फूलगोभी का जो डंठल है वो ले लेना होगा और उसका जो साइड में पत्ता है उसे चक्कू के सहायता से काट कर निकाल लेना होगा। अब एक पतीले में सभी डंठल रखकर पानी से रगड़ रगड़ कर धो लेना होगा। फिर पानी से निकाल कर सभी डंठल को दो दो इंच करके काट के उसको पतला पतला लंबा लंबा काट के स्लाइस बना लेना होगा। फिर एक कढ़ाई चढ़ाकर उसमें रख के ये सब कटा हुआ डंठल पानी देकर नमक हल्दी डालकर ब्लंच कर लेना होगा। करीब पाँच मिनट तक उबालना इसके लिए काफ़ी रहेगा। ब्लंच हो जाने का बाद गैस से उतारकर एक बड़ा सा छन्नी में छान लेना होगा और ठंडा कर लेना होगा। मसाले के तौर पर 10-11 लाल मिर्च, एक से डेढ़ चम्मच या अपना स्वाद अनुसार नमक ले लेना होगा और तीन चम्मच सरसों का दाना पीस कर रख लेना होगा। एक बड़ा सा लहसुन का कली लेकर उसको छीलकर खल में कूट कर उसको डंठल के ऊपर दे के उसमें सरसों, मिर्चा और नमक का मिक्सचर दे के उसे चलाकर मिक्स कर लेना है। और पाँच से छः चम्मच, बड़ा चम्मच सरसों तेल उसमें डालकर अच्छा से चलाकर मिक्स कर देना है।
अब एक जार को अच्छा से सुखाकर पोंछ कर उसमें भर लेना है। अब इस अचार का जार को एक सूती मुलायम कपड़ा से बांधकर दो से तीन दिन धूप में रखने से अचार खाने के लिए रेडी हो जाएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। बेल आइकन भी दबा दीजिएगा प्लीज़।